कोविट महामारी के चलते बन स्कूलों में फिर से रौनक लोट आई है। स्कूलों में कोविट व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए अध्यापक पूरी तरह से सजक होकर कार्यक कर रहे हैं। अन्य कक्षाओं के लिए ऑनलाइन पढ़ाई पहले की तरह ही करवाई जा रही है। स्कूल में कोविट नियमों के तहट थर्मल चेकिंग, सैनिटाइजेशन के साथ चात्रों को जागरूप करने के लिए अवेरनेस बैनर भी लगाए गए हैं। स्कूल में हर कक्षा में उचित शारिरिक दूरी बनाए रखने के साथ, हर कक्षा में अलग-अलग लंच का समय निर्धारित किया गया है। इसके साथ ही स्कूल में आने जाने के लिए भी निर्धारित अंतर रखा गया है ताकि भीड जमा ना हो। स्कूल के पहले दिन दिये भी धरमशाला के परधानाचारे एसेच खान के अकस्मिक निधन पर दो मिनट का मौन भीर रखा गया। स्कूल के परधानाचारे विश्वाश शर्मा ने बताया कि छात्रों की सुरक्षा स्कूल के लिए सर्वो परी है और हम अपने छात्रों की शिक्षा और सुरक्षा के लिए वचन बद हैं। उन्होंने अभिभावकों का स्कूल के परबंधों पर अपना विश्वास रखने के लिए धन्यवाद किया विश्वास शर्मा ने कहा कि स्कूल की शुरुआत में 60 प्रतिशत से अधिक छात्रों का स्कूल पहुंचना स्कूल और चात्रों के आपसी सोहार्थ पूर्ण संबंधों को दर्शाता है उन्होंने चात्रों से सभी सुरक्ष नियमों का पालन करने का आवान भी किया देखे सबसे पहले में ये कहना चाहूंगा कि इस पूरे COVID पीरिड में हमने ये बहुत शिदत से महसूस किया है कि the building is nothing these children are the life and soul of the school teachers ने बहुत महनत की, सभी ने अच्छा काम किया लेकिन physical presence of the children in the classroom is absolutely something very different exams आने वाले हैं, board classes school आगी है school ने अपनी तरफ से हतियात के सारे कदम उठाय है morning और evening दोनों time school sanitize किया जा रहा है disinfectant spray किया जाता है bathrooms में sanitizers, liquid soaps और इसी तरह corridors में भी social distancing का पूरा ख्याल रखा जा रहा है in the lunch breaks, children are not allowed कि उन्हें किसी जगा पर उठके जाएं, वो अपनी seats पर ही रहेंगे उन्हें guide किया जा रहा है कि किसी भी तरह का stationary या कोई भी eatables वो exchange ना करें school staff 24-7 ready है, mustayad है, हमारा non-teaching is playing their part and सभी बच्चों से, सभी parents से भी हमारी गुजारेश है कि अब इन्हें school भेजें ताकि इनकी written practice जो है, वो हो सके और exams में best से best रचाचाँ इनकी safety और इनके precautions जो school की तरफ से due है, वो हमारी जमेदारी है, हम उन्हें पूरी तरह से पालन करेंगे और मैं सभी parents को ये assure करना चाहूँगा, कि बच्चे हमारे पास उतने ही safe हैं, जितने की आपको पास घर में हैं बलके अगर मैं सही कहूँ, तो शायद यहाँ जादा हमारी पूरी कोशिश है कि इन COVID guidelines को हम पूरी तरह फालोग करें और इन बच्चों को इस महल में best से best प्रोवाइड कर सके वही स्कूल में आए विद्यार्थियों ने स्कूल के द्वारा किये गे सुरक्षा प्रवंधों की सरहना की साथी इतने समय के बाद स्कूल में आने पर अपनी खुशी भी व्यक्त की उन्होंने कहा कि ये समय उनकी पढ़ाई के लिए अतिम हैत्पूर्ण है तथा स्कूल में आकर अव्य अध्यापकों से अपने सिलेबस के शंशे दूर कर सकते हैं तो कि अबनुट मैंटेम शुश्यणिस से मास्क सथा है और साहे साहे संथा अपनाल ठाजवाएं बटेर आख शारमारी में बटेर आख शाय के लिर इंचरी इन op मूलाटार शया टारिडे इन जलेगाएं so it is a very memorable and happy feeling from inside of my world. Social distancing is well maintained and teachers and students are also well aware of social distancing AND ALL. and it is very good to be here after a long time. Since worldwide, we are here in high school and we are getting getting natural sanitizers किया जा रहा है, temperature check हो रहा है, and social distancing maintain किया रहा है, and classes में भी distance में ठा रहा है, and सभी के mask लगाया हूँ, and combustion, and hang wash के लिए भी यहां पर soap प्रवाइड किया गया है, sanitizers and proper distance maintain किया रहा है, and study करने में भी थौपी help हो रहा है, यहां भी in-person as compared to online classes में तो उनके ठीक है